नमस्काल दोस्तों आज हम बनाएंगे तर्बूच का जूस चिया सीट के साथ चलिए इसकी रेशेपी देखते हैं इसे बनाने के लिए मैं दो बड़े चम्मत चिया सीट ले रही हूँ और इसे आदर वल्टे के लिए मैं भीगो के रख दूँगी ताकि अच्छी तरह से भीग जाए इसे भीगोने के लिए मैं यहाँ एक कपाने डाल रही हूँ चिया सीट गर्मी के लिए बहुत अच्छा होता है यह शरीर को ठंड़क प्रदान करता है और इसके बहुत से फायदे होते हैं अब हम इसे ढख कर रख देंगे अब हम मिक्सर जार में तीन कप तर्बुच डालेंगे जिसे मैंने काट लिया है तर्बुच डालने के बाद अब मैं इसमें अधा चोटा चम्मा जीरा पावडर डाल रही हूँ जिसे मैंने भून लिया है अधा चोटा चम्मा अच काली मिर्स पावडर अधा चोटा चम्मा अच काला नमा और एक निबू का रश डाल कर मैं इसे पीस लूँगी तो आप इसमें एक से दो चमब सक्कर डाल सकते हैं मैंने यहां सक्कर नहीं डाला है यह पीस कर तयार है आधर गंटे बाद हम चिया सिर्ट देखेंगे देखें अच्छी तरह से फूल चुका है यह तुलसी के बीच होते हैं इसे हम ग्लास में डालेंगे मैं ग्लास में दो चोटे चमब डाल रही हूं देखें इस प्रकार से अब मैं इसमें जूस डाल रही हूं इसी प्रकार हम सभी ग्लास में डाल लेंगे अब मैं इसमें आइस क्यूब डाल रही हूँ चाहे तो आप इसकी भी कर सकते हैं और इसे हम अच्छी तरह से मिला लेंगे अब मैं इसमें कटे हुए नीबू और पूदेना डाल कर इसे सजा रही हूँ देखिए तर्बुच का जूस चिया सीट के साथ बन कर तयार है यदि मिले रेसे पर आपको अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब